Hello everyone, welcome to onlyias. दोस्तों, जनरली प्रिपरेशन स्टार्ट करने के बाद एस्पायरेंट्स कुछ चीज़ों को लेके काफ़ी परेशान रहते हैं। जैसे कि जब हम कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो उसमें हमारा काफ़ी टाइम चला जाता है, लेकिन हमें ये रियलाइज होता है कि हमें उसमें से कुछ ज़्यादा समझा नहीं है। जब हम एमसीक्यू सॉल्व करने जाते हैं, हमने एमसीक्यू सॉल्व करने की कोशिश तो की है, लेकिन बहुत सारे एमसीक्यू गलत हो जाते हैं। उसमें से काफ़ी एमसीक्यूज तो हमें अननोन ही लगने लगते हैं। और जब हम किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स बनाने जाते हैं तो उसमें काफ़ी सारा टाइम चला जाता है और नोट्स भी हमारे कभी-कभी बुक से भी ज़्यादा बड़े बन जाते हैं। इन सबसे ज़्यादा खतरनाक टेंशन होता है कि हम दिन भर बुक लेके बैठते हैं, लेकिन हमारी प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। अगर हम टेन आवर्स के लिए भी बुक लेके बैठे हैं तो उसमें से हार्डली एक या दो घंटे का ही इफेक्टिव पढ़ाई होती है, बाकी टाइम कहाँ चला जाता है ये हमें बिल्कुल नहीं समझता, क्योंकि बार-बार हमें एक टेंशन बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा होता है कि मेरा एग्जाम इस बार क्लियर होगा या नहीं, और अगर नहीं हुआ तो what I am going to do, अगर मेरा एग्जाम इस साल क्लियर नहीं हुआ तो मैं क्या करूंगा। इस तरह के टेंशन्स के वजह से हम दिन भर बुक लेके बैठते तो है, लेकिन अपनी प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा कम होती है, हम फोकस नहीं कर पाते, हमारा मन नहीं लगता पढ़ाई में, और ये सब सोचने में हमारा इतना टाइम वेस्ट हो जाता है कि हमें लगता है कि इसमें अगर इतना टाइम वेस्ट ना किया होता तो शायद तीन चार और चैप्टर हमारे खत्म हो जाते थे। दोस्तों, बात सिंपल है, प्रयास करोगे तो सफलता मिलेगी। जिसको भी सफलता मिली है उसने प्रयास जरूर किए हैं। प्रयास किए बिना सफलता बिल्कुल असंभव है। दो चीजें होती है, एक होता है प्रयास, दूसरी होती है सफलता। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि प्रयास करते रहना अपना काम है, लेकिन सफलता अपने हाथ में नहीं होती। लेकिन अगर प्रयास और सफलता इन दो चीजों को अगर हम एक लॉजिकल ऑर्डर में लगाने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहले क्या आएगा? सबसे पहले आएगा प्रयास, क्योंकि सफलता तो ये आउटकम है प्रयास का। Success is a result of efforts. और जिस तरह का कंपटीशन यूपीएससी प्रीलिम्स में है और जो पैटर्न को यूपीएससी रिसेंट टाइम्स में फॉलो कर रही है, जो पैटर्न हमें यूपीएससी के एग्जाम में दिख रहा है, चाहे वो जीएस का पेपर हो या सीसैट का पेपर हो, बहुत सारे एमसीक्यू की प्रैक्टिस करना काफी जरूरी बन गया है। इन सभी चीजों को ध्यान में रख के हमने एक इनिशिएटिव चालू किया है जिसका नाम है PRAYAS। In UPSC prelims what matters the most is accuracy, and accuracy comes with the continuous practice and efforts. PRAYAS is ours and yours collective effort to minimize the silly mistakes and bring accuracy in UPSC Prelims 2022. PRAYAS ये बेसिकली यूपीएससी प्रीलिम्स 2022 के लिए एक टेस्ट सीरीज है जिसमें 5100 एमसीक्यूज के थ्रू सिलेबस के हर टॉपिक और हर कंसेप्ट को कवर करने की कोशिश की जाएगी। इसमें आपको सभी टाइप के क्वेश्चंस मिलेंगे। यूपीएससी का जो रिसेंट ट्रेंड है और जो पैटर्न है उसी को ध्यान में रख के ये सारे क्वेश्चंस फ्रेम किए गए हैं। इसमें आपको 25 सेक्शनल टेस्ट मिलेंगे। इसमें 11 करंट अफेयर्स के टेस्ट हैं और उन 11 करंट अफेयर्स के टेस्ट के थ्रू पिछले एक साल का सारा करंट अफेयर्स कवर करने की कोशिश की गई है और लास्ट में आपको 15 फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे। इस टेस्ट सीरीज की खास बात यह है कि इसमें ग्रेडेड अप्रोच फॉलो किया गया है, जिसमें सिलेबस का हर पॉइंट ग्रेजुअली कवर किया गया है और जो टारगेट्स इसमें रखे गए हैं वो डुएबल है। इसका मतलब अगर किसी पोर्शन को खत्म करने के लिए 2 से 3 दिन लगने चाहिए आइडियली, तो उसको उतना टाइम दिया गया है। इस तरह से पूरे सिलेबस को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके सिलेबस कंप्लीशन काफी इजी तरीके से हो जाए, इसकी कोशिश की गई है। ये प्रोग्राम चालू होता है 1 जनवरी 2022 से और इसका वैलिडिटी है 5 जून 2022, मतलब कि प्रीलिम्स तक। इस प्रोग्राम का फीस है 5000 प्लस जीएसटी और इस प्रोग्राम को ज्वाइन करने के लिए आप D P P dot onlyias dot in को विजिट कर सकते हैं। Thank you very much.